जगजीत बेदी है, फ्रॉम शेट्स इंटरनेशनल, एक कलस्टर ओफ आट अंड क्राफ्ट, आज हम वुड़न कोस्टर को सीक्वेंस से क्राफ्ट करेंगे, सीक्वेंस से उसके उपर डेकोरेशन करेंगे और उसे डिफरेंट बनाएंगे, करते हैं स्टार्ट, यह आप किनारे पर गलू लगाई इस तरह से, और मैंने यह सीक्वेंस लगाने शुरू किये, आप देख सकते हैं बड़ यह सानी से लग जाते हैं इस तरह से, मैंने किनारा भी रेखना, यह किनारे से बाहर ना निकले, असानी से लग जाते हैं यह इस तरह से, देखिए, लग गई यह उबरे हुए भी नहीं है कोई भी चीज़ इसके उपर रखेंगे तो गिरेगी भी नहीं इसी तरह से हम इस तरफ भी लगाएंगे यह मैंने लगा दी है इसतरह से देखें बिल्कुल सिंपल और बहुत यह और हमारे पास घर में सिक्वेंस बचे होते हैं कभी सूट के लिए या किसी चीज के लिए निया को स्उक्वेंस बच जाते हैं तो यह देखें मैंने असानी से लगादी है कि दो लेइर ताकि वह सूप न जाए, दो पीस का गुलू लगाने के बाद मैं फिर और लगाती हूँ तो आप भी इसी तरह से कर सकते हैं, जितने गुलू को आप हैंडल कर सके हैं, गरम गरूं को उतना ही आप लगाए यह देखिए, मैं दो का कर पाती हूँ, तो मैं दो दो करके लगाती हूँ यह देखिए, बिलकुल असानी से लगए, बहुत प्यारे लगए आप देख सकते हैं और यहां किनारे पर भी आप चेक कर लिए, बाहर ना निकलाओ तो इस तरह से मैंने यह दो कर लगाया, और दो इसके उपर लगा दिये आप देख सकते हैं, बहुत प्यारा है, अब बीच में एक ही जगाँ खाली है तो मैं एक लगाँगी, और यह कॉस्टर हमारा हो गया, त्यार, देखिए आप देख सकते हैं, कितना सुंदर, कितना प्यारा कॉस्टर त्यार हो है, सीक्वेंस का, बहुत ही त्यारा, बहुत ही अच्छा, अब मैं दूसरा बना कर दिखाऊंगी आपको, यह मैंने लिया है, और इस पर मैं बड़ी-बड़ी सीक्वेंस की इस तरह की पतियां है, इस तरह सी मैं फिर से इस तरह से लगाँगी और इस तरह से एक का मूँ इदर होगा इस तरह से और एक का इस तरह से होगा, आप देख सकते हैं, दोनों इस तरह से, देखिए दो लग गई है, यह सुंदर लगता है, बहुत बड़ा प्यारा अच्छा लगता है, यह टे इस तरफ से लगाई आप देख सकते हैं अब मैं एक और last वाला corner लगाने जा रही हूँ यह मैंने इस तरह से लगाया एक मैंने पत्ती इस तरफ से लगाई जिसका मुँँ इस तरफ है और एक मैंने इस तरह से चिपका दी देखिए आप इसकी लूप देखिए कितनी सुंदर लगती है टेबल पर पड़ी हो कितनी सुंदर लगती है बहुत प्यारी इस तरह से मैंने एक यह डिजाइन बना के रखा हुआ है देखिए आप तो सीक्वेंस से आप देखिए कितना सुंदर कॉस्टर बने है आप भी सी तरह से कुछ ट्राई कीजेगा सीक्वेंस आपके घर में जुरूर होंगे थोड़े बहुत सीक्वेंस से आप कॉस्टर को डिजाइन करिए और उसे डिफरेंट बनाएए गोड़ लग